Hi, good morning friends, welcome back to my another blog. I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे, मैं भी बहुत अच्छी हूँ। और आप सभी इतना प्यार करते हैं, इतने प्यारे प्यारे कमेंट्स करते हैं, गुड विशेस देते हैं, उसके लिए thank you so much all of you. And आप में से बहुत लोगों ने मुझे रिक्वेस्ट किया था कि मैम आपका जो 9 मंथ Pregnancy Routine है, आप क्या करते हैं, कितनी बजे उठते हैं और पूरे दिन आप क्या-क्या कैसे-कैसे करते हैं वो हमारे साथ शेयर कीजिएगा। साथ ही आप क्या-क्या खाते हैं वो भी बताइएगा। तो आज मैं आपके साथ वही ब्लॉग शेयर कर रही हूँ, तो ब्लॉग में बने रहिएगा। और यहाँ मैं सबसे पहले उठ के भगवान के हाथ जोड़ती हूँ और धीरे से बेड से अपने पैर नीचे रखती हूँ। उसके बाद मैं पीती हूँ पानी, और पानी जितना मुझ पे पीने को होता है, एक गिलास, दो गिलास, तीन गिलास, उतना पानी मैं बैठ के ही पीती हूँ, क्योंकि पानी जो है बैठ के ही पीना चाहिए, खड़े होकर नहीं पीना चाहिए। और ये मेरा सिर्फ प्रेगनेंसी में रूटीन नहीं है, वैसे भी जो है मैं पानी ही पीती हूँ सुबह उठ के। आ, पहले भी पानी ही पीती थी, तो यहाँ मैंने पानी पी लिया। तो पानी पीने के दो फ़ायदे होते हैं, एक तो रात भर के जो हमारा गला सूखा रहता है वो, और दूसरा जो है मुझे जो है और किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ती, तो मैं फ़्रेश होने चली जाती हूँ, या मैं फ़्रेश होके पेस्ट वेस्ट करके अपना आ गई हूँ। और अब टॉवल से जो है अपना मुंह को थोड़ा सा पोंछ लूँगी। और इसके बाद जो है मैं करती हूँ अपना जो बेड है उस पर जो बेडशीट वगैरह हैं उनकी तह वगैरह बनाना है, बेड को अरेंज करना है, वो सारा काम जो है मैं करती हूँ। तो वही मैं जैसा करती हूँ वो आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ मेरे pregnancy routine में। और इसमें जो है मैं आपको अपने बारे में ही दिखाऊंगी। तो यहाँ मैंने जो है बेडशीट की तह बना दी है, और आजकल है ना मेरे पैरों में दर्द होता है तो पिलो मुझे काफ़ी सारे चाहिए। तो यहाँ मैं आ गई हूँ अपने बेड को ठीक करके बाहर, और आते ही बाहर जो है मैं लाइट जला के सबसे पहले भगवान के दर्शन करती हूँ और कहती हूँ भगवान आज का दिन अच्छे से निकल जाए। और उसके बाद मैं करती हूँ थोड़ा सा वॉक अपने टमी पे हाथ फेरते हुए, अपने बेबी से बात करते हुए, और बहुत अच्छा लगता है। बेबी भी जो है मूवमेंट करता है, तो कुछ ना कुछ मतलब मैं ऐसी बातें करती रहती हूँ। और फिर जो है ऐसे ही मैं थोड़ी बहुत वॉक करती हूँ, क्योंकि बहुत ज़रूरी है वॉक करना, डॉक्टर बताते हैं। तो बाहर जाने को तो मुझे टाइम नहीं मिलता है, कई बार कभी-कभी छत पे चली जाती हूँ टाइम होता है तो, पर अंदर ही वॉक कर लेती हूँ मैं तो, क्योंकि बारिश का टाइम है तो बाहर थोड़ा गीला भी रहता है तो मुझे डर लगता है स्लिप होने का। तो इसी तरह से मैं हाथ फेरते फेरते धीरे धीरे अपने टमी पे और <laughs> बेबी से बातें करते हुए अपना काम कर लेती हूँ। उसके बाद मैं जाती हूँ किचन में। किचन में जो मेरे रात के भीगे हुए बादाम और अखरोट होते हैं उन्हें मैं ले आती हूँ और यहाँ मैं उन्हें खा लेती हूँ। उसके बाद थोड़ी देर के बाद मैं करती हूँ अपनी एक्सरसाइज, जो भी मैं नॉर्मली एक्सरसाइज करती हूँ। एक्सरसाइज का मैंने स्पेशली एक वीडियो, डिटेल वीडियो बनाया हुआ है, उसका लिंक मैं डाल दूँगी, आप देख लीजिएगा।
और पहले बटरफ्लाई करती हूँ, चक्की आसन करती हूँ और थोड़ा सा स्ट्रेचिंग वगैरह भी करती हूँ। तो इस तरह से मैं अपनी एक्सरसाइज करती हूँ। आप लोग देखिए मैं अपनी कौन-कौन सी एक्सरसाइज कर रही हूँ। एक्सरसाइज कंप्लीट होने के बाद यहाँ मैं करती हूँ नाश्ता। तो नाश्ते में कुछ भी हल्का सा ले लेती हूँ, जैसे आज पोहे थे तो मैंने पोहे बनाए थे सुबह शौर्य के लिए, स्कूल के लिए, तो वही पोहे जो हैं मैंने अपने नाश्ते में ले लिए हैं। और कभी कुछ जैसे कभी जो है स्प्राउट्स वगैरह ले लेती हूँ, कभी जो है मैं हाँ बर्मीसीली वगैरह कुछ भी मतलब हल्का फुल्का सा ही नाश्ता लेती हूँ। तो यहाँ पे मैं नाश्ता कर रही हूँ और बाद में जो है जो दूध है मेरा, उसमें मेरा जो प्रोटीन पाउडर मेरे गायकनों ने मुझे लिखा हुआ है उसको डाल के मुझे पीना होता है दिन में दो बार के लिए, मुझे ये गायकनों ने बोल रखा है, तो मैं पीती हूँ इसको। और ये वाला जो है अब की बार मैंने ध्यान नहीं दिया था डिब्बे पे और ये दूसरा लेके आ गए थे। तो पहले वाले का जो फ्लेवर था वो काफ़ी अच्छा था, चॉकलेट फ्लेवर था, बहुत ही टेस्टी लगता था उसका, तो मन करता था मेरा कि दिन में है ना कई बार उसे पी लूँ, पर ये वाला जो है ना मेरे को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, बहुत ही गंदा सा फ्लेवर है इसका। इसका फ्लेवर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता मुझे, पर पीना पड़ता है क्योंकि पैसे खर्च हो चुके हैं और फिर मैं इसका क्या करूँगी अगर नहीं पीऊँगी, तो मैं इसे पी लेती हूँ और बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है ये मुझे। इसको पीने के बाद मैं जो अपनी कैल्शियम की टैबलेट है वो ले लेती हूँ और फिर उसके बाद मैं घर का थोड़ा जो काम रहता है वो करती हूँ और उसके बाद करती हूँ रेस्ट, क्योंकि आजकल मेरे पे जो है इतना सारा काम एक साथ नहीं होता, मैं बीच में थोड़ा रेस्ट कर करके काम करती हूँ। तो यहाँ रेस्ट कर लेती हूँ और कुछ जो थोड़े बहुत आपके कमेंट्स देखने होते हैं, आंसर करना होता है, उनका आंसर कर देती हूँ। और उसके बाद मैं करती हूँ थोड़ा सा रेस्ट। अगर नींद आ जाती है तो ठीक है, नहीं आती है तो भी मैं लेट के रेस्ट करती हूँ। ज़्यादा नहीं तो आधा एक घंटा तो मैं ज़रूर रेस्ट करती हूँ, क्योंकि बॉडी को रेस्ट चाहिए, क्योंकि लास्ट टाइम चल रहा है बिल्कुल, तो इस वजह से। और काम होता भी नहीं है मुझ पे लगातार आजकल।
इस समय फ्रेंड्स लेटने में भी थोड़ी दिक्कत आती है एक ही करवट से लेटने में, तो मैं थोड़ा सा करवट अपनी चेंज करती रहती हूँ थोड़ी देर में। और फिर आराम करने के बाद आधा पौन घंटे में आराम करती हूँ और उसके बाद मैं जाती हूँ नहाने और नहा के अपने कपड़े वगैरह धो के हाथ से ही धोती हूँ मैं। और फिर उसके बाद जब मैं नहा कर आ जाती हूँ तो मैं अपना करती हूँ थोड़ा सा टचअप, जैसा आप लोगों को सभी को पता है कि मैं बिल्कुल हल्का सा मेकअप करती हूँ, क्योंकि है ना वैसे भी प्रेगनेंसी में अजीब सी फीलिंग लगती है, आ, कुछ मन ही नहीं करता है कि कुछ करें। तो इस वजह से मैं थोड़ा सा अपने आप को ऐसा रखती हूँ कि हाँ मैं मुझे लगे कि नहीं ऐसा कुछ नहीं है, थोड़ा सा अपने आप को बिज़ी रखने के लिए भी और अच्छा दिखने के लिए मैं करती हूँ। मन तो नहीं करता है पर क्या करें, हाँ थोड़ा सा हाँ, इस तरह से अपने आप को करना भी होता है। तो यहाँ पे मैंने आज जो है ये ब्लैक वाली ड्रेस डाली है, तो बताइएगा आप लोग कैसी लग रही है। और यहाँ पे मैं अपने हेयर कॉम कर लेती हूँ, और क्योंकि है ना मतलब बिल्कुल लास्ट टाइम चल रहा है तो बिल्कुल भी मन नहीं करता है, मन ही नहीं करता कि कॉम भी बालों को करें। और सुबह तो मैं फिर भी कर लेती हूँ, इवनिंग में तो बहुत कम जो है मैं कॉम करती हूँ, कोई वीडियो वगैरह शूट करती हूँ तो ही करती हूँ, नहीं तो मैं शाम को जो है अपने हेयर को कॉम्ब नहीं करती हूँ। इसलिए मेरे बाल भी दिन पे दिन बहुत ज़्यादा ऐसे होते जा रहे हैं उलझे उलझे से। तो यहाँ पर मैं हो गई हूँ तैयार, तैयार हो जाती हूँ अपना थोड़ा सा, और फिर उसके बाद मंदिर में आके अपने भगवान की पूजा करती हूँ जैसी भी मेरे पे होती है, क्योंकि इस समय एक तो साँसें भरती हैं, बहुत ज़्यादा साँसें भरने लग गई हैं मेरी। आ, पहले नहीं था ऐसा, पर पता नहीं जैसे ही एट्थ मंथ कंप्लीट हुआ है और तब से मेरी जो है साँसें बहुत ज़्यादा भरने लग गई हैं। और यहाँ मैं भगवान की पूजा करती हूँ और भगवान का शुक्रिया अदा करती हूँ और कहती हूँ भगवान सब कुछ अच्छे से हो, बस आपकी कृपा दृष्टि हम पे बनी रहे। और पूजा करने के बाद जो है मैं भगवान के भोग वगैरह लगा देती हूँ। हाँ, तो यहाँ जो भी भगवान को भोग समर्पित करना होता है वो कर देती हूँ। और उसके बाद मैं किचन में खाना बना लेती हूँ। तो खाने में अधिकतर दाल चावल चपाती या दही वगैरह जो भी मतलब घर में मैं बनाती हूँ, नॉर्मली स्पेशली कुछ ऐसा नहीं बनाती हूँ। दिन में एक बार जो है मैं दाल और चावल ज़रूर खाती हूँ, चाहे मॉर्निंग में हो या इवनिंग में, जैसा भी मेरे को सूटेबल लगता है वैसा मैं बना लेती हूँ। क्योंकि दाल प्रेगनेंसी में दाल राजमा वगैरह ऐसी चीज़ें खाना बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, डॉक्टर बोलते हैं। तो इसलिए आज मैंने जो है राजमा बनाए हैं, वैसे अधिकतर मैं दाल ही बनाती हूँ। और राजमा ले लिए हैं, चावल है और साथ में दही है, क्योंकि प्रोटीन का इंटेक भी होना बहुत ज़रूरी है प्रेगनेंसी की डाइट में। तो यहाँ मैंने दही ले लिया है, सुबह मैं दूध लेती रही हूँ, कैल्शियम भी रहता है दूध में, प्रोटीन भी रहता है।
और साथ ही जो है मुझे हरी मिर्च बहुत पसंद है तो मैंने हरी मिर्च भी ले ली है। तो यहाँ जो है मेरा लंच यही रहता है। और कभी-कभी जो है जैसे चपाती वगैरह भी मैं ले लेती हूँ, पर आज जो है मैंने नहीं ली है क्योंकि पोहे वगैरह खा लिए थे तो मेरा मन नहीं था, तो मैंने जो है राइस ही ले लिया क्योंकि मुझे राइस और राजमा काफ़ी पसंद है। तो मैं ये सारी चीज़ें ले लेती हूँ और कई बार दही ले लेती हूँ या छाछ ले लेती हूँ, क्योंकि इससे है ना खाना जो है बहुत ही अच्छा लगता है और साथ ही जो है हमारे खाने की न्यूट्रिशन वैल्यू काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। खाना खाने के बाद बीस से पच्चीस मिनट बाद मैं जो है थोड़ा सा वॉक करती हूँ, क्योंकि खाना खाने के जस्ट बाद वॉक करना गलत है। खाना खाने के आधा घंटे बाद या बीस पच्चीस मिनट बाद हमें वॉक करना चाहिए। तो यहाँ मैं वॉक करती हूँ क्योंकि प्रेगनेंसी में खाना डाइजेस्ट होना भी बहुत ज़रूरी है। तो अगर आप सीधे बैठ जाओगे या लेट जाओगे तो बहुत दिक्कत आती है, तो इसलिए मैं थोड़ा सा वॉक करती हूँ जिससे खाना अच्छे से डाइजेस्ट हो जाए। और फिर शाम को कुछ फल वगैरह ले लेती हूँ और नाइट में मैं कुछ हल्का ही ले लेती हूँ। तो यहाँ पे आज मैंने बनाए थे दाल और चने के जो हैं चीले, तो ये मैं खा लेती हूँ, हल्का ही खाती हूँ रात में क्योंकि फिर दिक्कत रहती है मुझे, थोड़ी हार्टबर्न भी होती है इस टाइम पे, तो इस वजह से कुछ हल्का ही ले लेती हूँ, जैसे हाँ, मूंग की दाल या एक या दो चपाती ले ली या फिर कुछ और ले लिया, तो यही खाती हूँ। तो आज का ब्लॉग यहीं समाप्त करती हूँ। आशा करती हूँ आपको पसंद आए।